नमस्तो भे, नमस्तो भे, नमस्तो भे एक बार फिर मैं डॉक्टर सैलेस एक नई विशे के साथ त्या विशे कुछ इस तरह है कि जैसे अभी पीछे की कुछ वीडियो मैंने कुछ खान पान को लेके डाली हैं मतलब हम लोगों को जैननली अपने जीवन में मालूम नहीं होता कि हमको कौन सी चीज, कितनी मात्रा में और कैसे खानी चाहिए तो जैसे पीछे की कुछ वीडियो में जो घी का भी मैंने जो एक वीडियो बनाई है कैसे खाना चाहिए तो आज का जो विशे है वो मैं लेके आया हूं कि अब घी की हमने बात की है लेकिन घी जिस चीज से बनता है मतलब घी जिस से निकलता है दूद के बारे में तो मैं आपको एक जानकारी दे दूँ कि जो गाय का दूद है वो डेरी प्रोड़क्ट से बिलकुल अलग है जैसे बोला जाता है एक सर खासकर बहुत सारे नाचरोपेटी आयरोवे देख या और भी डॉक्टर से ये बोलते हैं कि भई जो आपको डेरी प्रोड़क्ट नहीं लेना चाहिए अलग-अलग बीमारियों में अलग-अलग डिजिज में तो मैं ऐसे नहीं बोलता कि हर बीमारी में घी चलता है हर बीमारी में दूद चलता है हर बीमारी में लेकिन यहां बात आती है कि देसी गाय का ही दूद क्यों है मतलब देसी गाय का दूद जो है वो dairy product में नहीं है उसके लिए मैं आपको एक evidence एक प्रमान ऐसा देना चाहता हूँ जो सभी व्यक्ति ध्यान से सुने और इस चीज़ को जो है आप note कट ले इसको लिख ले और अपने अपने बुद्धी के विकास या बुद्धी के कौसल से जो है आप देखें कि वो बात जो कितनी सत है तो मैं कहना यह चाहता हूँ कि जो देसी गाय का जो दूद है इसके अंदर एक ऐसा agent होता है जिसको bio enhancing agent बोलते हैं यह bio enhancing agent वो एज़न्ट है जो dairy product से अलग करता है गाय के दूद को या गाय के घी को या गाय के जो है अप छाच को या गाय की जो है दही को तो एक तो bio enhancing agent जो है वो दिसी गाय के या निकी सुद भारती नसल की जो गोमाता है उससे अलग किसी भी चीज में होता ही नहीं है एक ऐसा agent है जो देसी गाए के दूद्ध के अलावा किसि और दूद्ध में नहीं मिलता है तो एक बहुत बड़ी बात है कि जो देसी गाह का दूद्ध जो है और सबसे जो है अलग है और आ Bapt we नहीं घ्याता है दूसरी बात मैं यहां पे बोलना है टार्ट होती है हमारे उसको टार्ट बुलते हैं इंगलिस में उसको जो है यह हम्प बुलते हम्प तो जो हम्प होता है इसके अंदर एक सूर्य केतु नाड़ी होती है जो सूर्द से लेके केतु तक के सभी जो ग्रहें हैं उनसे उर्जाओ को जो है लेती है और शोशित कर ुचाब को शूजब किया उसके बाद एक रियक्षान होता था है नाडी को अपनी तरफ आकरशित करेंगी या लेंगि या या उसको अपने में समाहित करें तो उसमें एक जो बनता है उसको IMP÷्ण nós राशाव करविट इन نाम का एक रसां बनता एक ऐसा पदार्त होता है जो उसमें पीलापन लेके आता है और ये पीलापन उसके सोन तत्त व यानि कि जो सोन चार के रोटिन तो उसमें सोने की मातरा होती है और जो आप सभी जानते हैं आईरवेद का ग्यान रखने वाले है कि आयरवेद में बहुत ऐसी बिमारिया है जो जब किसी भी औशदी से किसी भी दवासे ठीक नहीं होती है तो उसमें सबसे अंत में मैं बोल दूँ कि सबसे अंत में दी जाने वाली वो ऐसी जो शोन भास्म है तो वो गाय के दूद में है और गाय का दूद इसलिए भी डिरी प्रोडक्ट नहीं है क्योंकि गाय का दूद जो पचने में बहुत आसानी होती है और मा के दूद के समकक्ष बताया है कि जैसे मा का दूद माने जिसने जनम दिया है जैसे मेरी माने मेरे को जनम दिया तो मेरी मा का दूद मेरे लिए उत्तम है और दूसरे पे मेरी जो मा है वो गमाता है तो उसका दूद भी उत्तम है अब बात आती है कि गाय के दूद को कितना पीना चाहिए कब पीना चाहिए और कैसे पीना चाहिए यहां मैं बता दूँ कि जैसे एक घी का फॉर्मूला मैंने बताया था ऐसे ही दूद का है कि 10 किलो वेट पे 50 ml दूद यानि कि 10 किलो वेट अगर किसी का है तो उसको 24 गंटे में सिर्फ 50 ml दूद ही चाहिए जैसे मैं मेरी बात करता हूँ तो मेरा बोडी वेट लगबख 60 किलो है तो 60 किलो को अगर मैं अगर 10 किलो पे 50 ml लेके जाता हूँ फिर 10 किलो पे 50 लेके जाता हूँ माने 20 किलो पे मेरा हो गया लगबख 100 ml तो ऐसे ही अगर मैं इसको लेके जाओं तो मेरा 60 kg पे जो मेरा बैठेगा जो दूद की जो मातरा बैठेगी वो बैठेगी 300 ml यानि की 300 ml तो 300 ml 24 घंटे में मेरे को दूद पीना चाहिए और एक दूसरी बात यह है कि दूद को जब पीना चाहिए वो दूद को बैठके पीना चाहिए और दूद को जो है आप घुट घुट करके पीना चाहिए और 14 साल के बाद अगर आपकी उम्र 14 साल से उपर है तो आपको सूरज की अनुपस्तिती में दूद को पी पीना चाहिए सूरज की उपस्तिती में नहीं आयर्वेद यहां कहते हैं कि दूद को पचाने के जो रस है आपकी जानकारी के लिए बता दू हमारा जो इस्टोमक है हमारा जो हामाश है इसमें हर चीट को पचाने के लिए अलग अलग रस और एंजैम्स बनते हैं इन रस और एंजैम्स की संख्या जो अईरुवेद में बताई गई है वो बताई गई है सत्रे सो प्रकार के कितने वन थाउजन शिवन हंडर्ड टाइप्स के रस बनते हैं जो हमारे भोजन को पचाते हैं इसका मतलब यह हो गया कि हर वेंजन का हर खा अगर दिपदार का अलग अलग जो है बनता है तो सूरज की उपस्तिती में वो 14 साल के बाद हमारा नहीं बनता यहां अब सवाल एक और भी आता है कि सूरज की उपस्तिती में अगर नहीं बनता तो 14 साल से पहले क्यों क्योंकि चौदे साल से हमारा जो शरीर है वो ज्यादा थर जो गाई के दूद के ऊपर या उसे भी पहले जह हम सिसू होते हैं तो मतब दो नहीं साल तक मा के दूद के ऊपर जो है डिपेंड करते हैं तो इसलिए देशी गाय का दूद जो है आपको अपने बॉड़ी वेट के माने अगर हम व्यक्ति हम लोग ऐसा करते हैं तो उसके सरीन में कभी भी कहीं भी मतलब कोई भी ऐसी विमारी नहीं होगी जो उसको एक गंभीर विमारी की तरफ यह गंभीर इस्तिति की तरफ लेके जाएगी तो देशी गाय का दूद ही क्यों यह मैंने आपको बता दिया कितनी रितु वनुसार जरूर लेनी चाहिए तो यह ध्यान रखना कि बिना मौसम की कोई चीज नहीं होनी चाहिए आपके अपने जीवन में देसी गाय का जो दूद है वो आप ले सकते हो तो देसी गाय का दूद सिर्फ और सिर्फ आप जब यह रावन मास आता है वर्षा रितु म जे गो मता वंदे गो मतरम जे आईरवेद जे राजी भाई